हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बीएड 1st Semester के प्रीवियस ईयर जो आपका पेपर हुआ है उनके क्वेश्चनों को हम लोग इसमें देखेंगे। देखो 2016 से लेकर 2019 तक जो आपका एग्जाम हुआ है मेरे भाई, उनके क्वेश्चनों को हम लोग देखेंगे, ठीक है। और आपको पता है कि जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये मेरे भाई हर साल रिपीट होते रहते हैं और आपको मोटी मोटा आइडिया भी लग जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, और मैं कुछ बता भी दूंगा, आपका थोड़ा सी तैयारी और मजबूत हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, जो बच्चे चैनल पर नए हैं मैं उनको बता देना चाहता हूँ, इसके पहले जो आपका सेकंड पेपर है मेरे भाई Contemporary India And Education, इसकी क्लास भी मैंने चलाया है, तो चैनल की प्लेलिस्ट पे जाना, चैनल के वहाँ पे सारी क्लास को भी देख के आप लोग पढ़ सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। देखो इसके पहले हम लोगों ने, अ, पेपर फर्स्ट के जो आपका है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी डिस्कस कर दिया है, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके उसे भी आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलो देखो मेरे भाई, ये आप जब आपका जो पेपर है ना, इसका नाम है Contemporary India And Education, यानी समसामयिक भारत और शिक्षा। अच्छा, जो बच्चे वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं, ये उनका सेकंड पेपर है, ठीक है। तो आप ये बात ध्यान में रखना, ठीक है। चलो सबसे पहले देखो, देखो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है मेरे भाई अति लघुत्तरी जो है वह है स्वावलंबन का अर्थ बताइए। तो मैं बताऊं ना, स्वावलंबन का अर्थ होता है मेरे भाई सेल्फ सपोर्ट, यानी कि मेरे भाई कोई भी कार्य खुद से करना, खुद पर निर्भर रहना, यही होता है स्वावलंबन। खत्म यार क्वेश्चन, ठीक है। चलो उसके बाद जनता का जनता के लिए जनता द्वारा किया गया शासन मेरे भाई कौन सा है? तो ये, ये किसने दिया था? तो अब्राहम लिंकन जी ने दिया था ये डिफिनेशन, ठीक है। इतना जानते रहना, और कभी भी डेमोक्रेसी की अगर परिभाषा पूछे तो आप साफ-साफ ये लिख भी सकते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा बताइए। देखो ये बताओ सामाजिक परिवर्तन आखिर कब होता है? जब किसी समाज में, देखो जब मैंने पेपर फर्स्ट डिस्कस किया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्रीवियस क्वेश्चन, तो उसमें भी ये पूछा था। और सामाजिक परिवर्तन कब होता है? तो मेरे भाई जब किसी समाज में न्यायिक प्रणाली बदले, राजनीतिक प्रणाली बदले, उसके बाद आर्थिक स्थिति बदले, तभी तो सामाजिक परिवर्तन होता है। तो इसको इस तरीके से आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। अरविंद जी का आश्रम कहाँ था? अरविंद घोष जी का आश्रम कहाँ स्थित है? तो मेरे भाई सेकेंड पेपर में जब अरविंद जी को मैंने बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया है तो बताया था पांडुचेरी में इनका जो कि मेरे भाई इनका जो कि आ-, आश्रम स्थित है, ठीक है। उसके बाद सत्याग्रह का अर्थ बताइए। सत्य के लिए किया गया आंदोलन, किया गया आग्रह ही तो है सत्याग्रह, ठीक है। समानता का अर्थ बताइए। किसी के साथ कोई भेदभाव ना हो मेरे भाई, सबको बराबरी में लाने के लिए हम प्रयास करें, वही तो है समानता, ठीक है। उसके बाद बौद्ध काल में स्त्री शिक्षा। देखो बौद्ध काल में स्त्री शिक्षा को लिखने के लिए मैं कुछ चीज़ें आपको बता दूं मेरे भाई, आप ध्यान से सुन लेना, ठीक है। उम्मीद है ये फिर भी पूछे। तो देखो अब जब आप बौद्ध काल में स्त्री शिक्षा के बारे में लिखना ना, तो वैदिक काल की स्त्री शिक्षा के बारे में उसमें थोड़ा सा मेरे भाई क्या है डिफाइन करना, उसकी तुलना करते हुए लिखना कि जो आपकी वैदिक काल में स्त्री शिक्षा थी वो इतना अच्छी नहीं थी, लेकिन जो बौद्धकालीन स्त्री शिक्षा थी मेरे भाई उसमें स्त्रियों को प्रोत्साहन दिया गया, उनको आगे आके शिक्षा लेने के लिए मेरे भाई प्रोत्साहन दिया गया। इस प्रकार से आप लोग इसको लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद टैगोर के अनुसार शिक्षण विधि क्या थी? देखो टैगोर जी ने जो शांति निकेतन की स्थापना की थी, इसीलिए तो की थी कि हम अपने घर से बाहर निकल के, कि जो कि मेरे भाई शिक्षा ग्रहण करें, ठीक है, बिल्कुल शांति में शिक्षा ग्रहण करें। उसके बाद हमारा विद्यालय ऐसा होना चाहिए जिसमें हमें हमारा परिवार की तरह जो कि, अ, कि क्या कहते हैं कि महसूस हो, ठीक है, इस प्रकार से इनके शिक्षण विधि में था। उसके बाद हमारा आत्म जो कि विकास हो सके, सेल्फ का विकास हो सके टैगोर जी के, ठीक है। उसके बाद संविधान के अनुच्छेद पंद्रह का वर्णन करो, ठीक है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं। वैसे तो देखा जाए तो मेरे भाई जो आर्टिकल पंद्रह है उसमें साफ साफ लिखा जाता है कि हिंदुओं के सभी सार्वजनिक स्थानों पर किसी के साथ पिछड़ा वर्ग हो या चाहे कोई भी हो गया, सबके लिए खुले रहेंगे। लेकिन जो अनुच्छेद पंद्रह ये भी कहता है किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करेंगे हम, ठीक है। उसके बाद देखो अभी अनुच्छेद पंद्रह भी पूछता है, कभी-कभी अनुच्छेद भी पूछ ले, अनुच्छेद तेईस भी पूछ लेता है कि मनुष्यों के क्रय विक्रय पर मेरे भाई की रोक लगेगी। उसके बाद जो है कि अनुच्छेद चौबीस भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी तैयार कर लेना कि चौदह साल से कम वाले जो आयु है मेरे भाई फैक्ट्री कारखाना अन्य में उनको नहीं लगाया जाएगा, शिक्षा के लिए उनको प्रोत्साहन किया जाएगा। अनुच्छेद छियालीस भी पूछ लेता है कि पिछड़े वर्गों के शैक्षिक आर्थिक हितों के लिए उन्नयन और सामाजिक अन्याय के खिलाफ मेरे भाई की जो सुरक्षा मिलेगी, उनको शोषण जो करेगा उनके खिलाफ कानून बनेगा, ठीक है। जो आपका धारा सोलह है, आर्टिकल जो मेरे भाई सोलह है, उसमें भी कहा गया कि राज्यों के सार्वजनिक सेवाओं पर आरक्षित करने की छूट रहेगी, ठीक है। इस प्रकार से जो आर्टिकल है इनको भी आप लोग तैयार कर लेना, ठीक है। चलो उसके बाद देखो बिस्मिल्लाह संस्कार का है, बहुत बच्चे कंफ्यूज आते हैं जिनको पता भी होगा। देखो बिस्मिल्लाह संस्कार तो वही ना होता है जैसे हम लोग स्कूल में जाते हैं तो हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं ना, जो भी हमारी स्कूल की प्रार्थना होती है, उसी प्रकार जो भैया मदरसा उदरसा में पढ़ते हैं वो भी बिस्मिल्लाह करते हैं। इस प्रकार से तुलना करते हुए लिख सकते हो, ठीक है। चलिए ये मेरे भाई कि अति लघुत्तरीय प्रश्न रहे, ठीक है, दो हज़ार सोलह के। अब थोड़ा सा मेरे भाई जो कि लघुत्तरीय प्रश्न देख लो, जो दो सौ वर्ड्स में लिखना आते हैं। वैदिक कालीन और बौद्धकालीन शिक्षा में अंतर कम से कम बीस पॉइंट लिखना, ज़्यादा मेरे भाई शिक्षा लेदर मत करना, बीस पॉइंट लिख दोगे पॉइंट वाइज वाइज तो पूरा पूरा नंबर मिलेगा, वादा करता हूं आपसे। बौद्धकालीन में शिक्षा कैसी थी, ठीक है, उसकी तुलना आप वैदिकालीन से करते हुए लिखना, ठीक है। वैदिकालीन में क्या था ना मेरे भाई, सब चीज़ आध-, आध्यात्मिक पे आधारित थी, लेकिन बौद्धकालीन शिक्षा में क्या था, हम तर्क वितर्क करने लगे थे। इस प्रकार से आप लोग अच्छे से लिख देना, बाकी जो मैं लेक्चर लिया हूँ वहाँ से जाके पढ़ लेना प्लीज़, ठीक है। चलो उसके बाद मध्यकालीन शिक्षा में किन्हीं पांच विशेषताओं का वर्णन करो। जो मध्यकालीन शिक्षा थी उसकी पांच विशेषताओं का वर्णन करो, इसको भी आप लोग लिख देना, जाके वहां से एक बार मेरी लेक्चर देख के पढ़ लेना, या फिर सीओ सीरीज से पढ़ रहे हो तो वहां से भी इसे पढ़ लेना, ठीक है। चलो अरविंद के आध्यात्मिक राष्ट्रवाद को समझाइए। अरविंद घोष का जो मेरे भाई आध्यात्मिक राष्ट्रवाद है कि मेरे भाई वो अपने देश के अपने बारे में क्या सोचते हैं, अपने देश के बारे में क्या सोचते हैं, उसको यहाँ पे डिफाइन करना है, ठीक है। चलो आपको पता है ना जो अरविंद घोष जी हैं ये मेरे भाई दुनिया के पहले इंसान हैं जिनको जेल में अध्यात्म की मेरे भाई सूझा, ठीक है। अभी ये जेल में, अलीपुर जेल में ये जो कि षड्यंत्र था उसमें बंद थे। उसके बाद ये मेरे भाई एक, एक दो साल तक इन किसी से मिलने नहीं दिया गया, बिल्कुल अकेले कारखाने में थे ये, अकेले मेरे भाई जेल में थे। तो इनमें इनको अध्यात्म के बारे में नॉलेज हुआ, ठीक है। तो ये मेरे भाई आध्यात्मिक राष्ट्रवाद को कैसे समझाते हैं उसको लिखना रहता है इसमें, ठीक है। चलो उसके बाद देखो अगला प्रश्न है, महिलाओं की शिक्षा का समान समानता से क्या संबंध है। ये भैया महिलाओं का तो इतना शोषण हुआ है इसके पहले ना, तो उनको समानता में लाने के लिए कुछ तो मेरे भाई आरक्षण वारक्षण दिया जाता है कि नहीं दिया जाता है, तो भैया यही होता है समानता के संबंध में उनका अर्थ, ठीक है। चलो अच्छा, कुछ बच्चे कहते हैं सर रियल पेपर सॉल्व कराओ। अरे मेरे भाई जो कमेंट करते हो ना, तो ये रियल पेपर ही है, ठीक है, ये पेपर मैं ऐसे कैसे डिजाइन कर पाऊंगा, ठीक है, तो थोड़ा सा ठीक है जो भी है। चलो, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता की विवेचना कीजिए। मेरे भाई साफ साफ हमारे धर्म में कहा गया ना, हम किसी, हमारे संविधान में कहा गया है कि हम किसी भी धर्म को प्रायोरिटी नहीं देंगे, बल्कि सभी धर्मों को समान निगाह से देखेंगे, चाहे आप क्रिश्चियन हो, चाहे मेरे भाई आप इस्लाम धर्म के हो, चाहे आप मेरे भाई हिंदू धर्म के हो, सभी को, बौद्ध धर्म के हो, जैन धर्म के हो, सभी को मेरे भाई समान निगाहों से देखा जाएगा, ठीक है। ये हमारे संविधान की सबसे बड़ी विशेषता भी है, ठीक है। चलो उसके बाद सामाजिक परिवर्तन में शिक्षक की भूमिका की विवेचना कीजिए। अब देखो पेपर फर्स्ट में ये भी मैंने डिस्कस किया था, यहाँ भी पूछा है कि सामाजिक परिवर्तन में शिक्षक की भूमिका। अरे मेरे भाई अगर समाज में सच में परिवर्तन लाना है ना, तो मुख्य रूप से जो भूमिका अदा करता है वो एक शिक्षक करता है, क्योंकि मेरे भाई शिक्षक जो कि बुनियादी तैयार करता है, जो कहते हैं ना कि भारत के युवा बुनियादी हैं, एक तरीके से नेव हैं भारत के, तो मेरे भाई वही वो तैयार करता है। तो शिक्षक की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट भूमिका होती है, ठीक है। देश के उत्पादन में शिक्षा को कैसे वृद्धि कर सकती है, देश के उत्पादन में शिक्षा कैसे वृद्धि कर सकती है। आपको पता है कि यार किसी भी चीज़ में आप आगे जाना चाहते हो ना, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मेरे भाई एजुकेशन, शिक्षा, ठीक। इस क्वेश्चन को भी समझते रहना, ठीक है। उसके बाद जनतंत्र के मूल सिद्धांतों का वर्णन करो। मूल सिद्धांत क्या है मेरे भाई, सबको फ्रीडम हो, ठीक है, किसी की जो कि मेरे भाई स्वतंत्रता का हनन ना हो, सबको बोलने का अधिकार दिया जाए, यही यही तो सब है सिद्धांत। उसके बाद अनुसूचित जनजाति के लिए शिक्षा के लिए सुझाव दीजिए, ये तो मेरे भाई अपने हिसाब से आप लोग इसे लिखना, एक बार तैयार भी कर लेना, ठीक है। स्त्री स्त्री शिक्षा के लिए आधुनिक प्रयास क्या है, इसे भी आप लोग एक बार पढ़ लेना, ठीक है। चलो ये तो मेरे भाई अब देखो सेक्शन सी जो 2016 का है, इसे भी आप लोग देख लो। मैं तो उम्मीद यही कर रहा हूं कि अब 2019 वाले प्रश्न को मैं डिस्कस करता हूं, ताकि ये सब रिपीट होते हैं। देखो गांधी जी के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य, ठीक है, तो गांधी जी कहते थे ना कि शिक्षा के मुख्यतः तीन उद्देश्य होने चाहिए, एक तो मेरे भाई तात्कालीन, एक दीर्घकालीन, और जो हमें देखो तात्कालीन में क्या था ना, हम तुरंत अपनी रोजी रोटी प्राप्त कर ले। दीर्घकालीन क्या था कि हमारे व्यक्तित्व का विकास हो सके, ठीक है। इस प्रकार गांधी जी के जो मेरे भाई की शिक्षा के उद्देश्य है उन्हें भी तैयार कर लेना, जो चैप्टर पढ़ाया हूं उसे भी जाके आप पढ़ना। अब देखो आपके समानवा जो है प्रश्नवा दिख रहा है कि शैक्षिक अवसरों की समानता में मेरे भाई 1986 की नई शिक्षा नीति को स्पष्ट कीजिए। मेरे भाई अभी कल या परसों में मैं शिक्षा नीति पढ़ाया हूँ 1986 वाली, तो उसे आप लोग जाके पढ़ना, ठीक है। चलो उम्मीद करता हूँ आप सभी बच्चे उसको पढ़ भी लिए होंगे, जो नहीं पढ़े जाके चैनल की प्लेलिस्ट में सेकंड पेपर ऊपर ओपन करना, उसको पढ़ना प्रारंभ करना, ठीक है। देखो 2017 का ये क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। उपनयन संस्कार को मेरे भाई समझाइए। अच्छा क्या होता है ना, देखो एक तो मेरे भाई जब आप पब्जा संस्कार होता है, एक होता है उपनयन संस्कार, ठीक है। जब बौद्ध धर्म में मेरे भाई जो बौद्ध धर्म में शिक्षा प्राप्त कर लेते हैं ना, तो जो संस्कार तब लिया जाता है, भिक्षु जब बन जाते हो तब का संस्कार होता है उपनयन, ठीक है। चलो, और इसमें थोड़ा बहुत कंफ्यूज है, ये हिंदू हिंदू लोग भी इसे मानते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद शिक्षा में असमानता का अर्थ, असमानता का अर्थ है मेरे भाई कि किसी विद्यालय में बस एक विशेष वर्ग को मेरे भाई की जो कि आप आगे लाते हो, पिछड़े वर्गों को छोड़ देते हो, यही तो है असमानता का अर्थ, ठीक है। शिक्षा में वर्धा योजना क्या है? गांधी जी द्वारा मेरे भाई जो बेसिक एजुकेशन की सबसे पहले नींव डाली गई थी वही तो है वर्धा योजना, इसे भी आप लोग तैयार कर लेना। मध्यकाल में स्त्रियों की शिक्षा, इसे तो भैया तैयार कर ही लेना, कर ही लेना, ठीक है। उसके बाद लोकतंत्र के मूल्य क्या हैं? भैया लोकतंत्र के मूल्य यही हैं कि सभी अपने देश, देश के प्रति मेरे भाई उनकी नीयत साफ होनी चाहिए। उसके बाद लोकतंत्र के जो मूल्य है ना, डेमोक्रेसी के जो वैल्यू है ना, उसमें मेरे भाई सबसे इंपॉर्टेंट है शिक्षा, ठीक है। अगर जो व्यक्ति शिक्षित है वो लोकतंत्र में विश्वास करेगा करेगा, ठीक है। इस प्रकार से इसे भी आप लोग तैयार करते रहना। चलो, प्राथमिक शिक्षा में अव्यय और, और अवरोधन क्या है ये बताओ। अव्यय पता है क्या होता है मेरे भाई, जिसे हम ये कह सकते हैं ना, आप एडमिशन लिए बिचवे में छोड़ के चले गए तो क्या हुआ मेरे भाई, अव्यय ही तो हुआ, अवरोधन ही हुआ। किसी कारण बस कोई बालक पढ़ नहीं पा रहा है, यही तो है अवरोधन, ठीक है। शांति निकेतन क्या है भैया, रविन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा स्थापित एक मेरे भाई की संस्था है शांति निकेतन, ठीक है, जो कोलकाता में स्थित है। उसके बाद अगला प्रश्न है संस्कृत और सभ्यता में क्या अंतर है, कल्चर और सिविलाइजेशन में क्या अंतर है, इसे भी आप लोग देख लेना, मैंने इसे पढ़ाया है, ठीक है। उसके बाद सामाजिक न्याय को परिभाषित कीजिए। मेरे भाई सामाजिक न्याय कहने का अर्थ है ना, किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, वही हमारा सामाजिक न्याय। सबको मेरे भाई बराबरी का हक मिलेगा समाज में, वही हमारा सामाजिक न्याय, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, सर जी हमें उन्नीस सौ अड़सठ वाली लिखनी है कि उन्नीस सौ छियासी वाली लिखनी है। तो मेरे भाई सुन लो ध्यान से, अगर ऐसे सिर्फ और सिर्फ किया जाए कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति का वर्णन करो तो मेरे भाई उन्नीस सौ छियासी की जो कि आप वर्णन करना, इसको मैंने पढ़ाया भी है, ठीक। चलिए अब उसके बाद देखो रविन्द्रनाथ टैगोर के शिक्षा दर्शन की व्याख्या कीजिए। इसी तरीके से सारे प्रश्न रिपीट होते रहते हैं मेरे भाई, ठीक है। चलो पब्लिक स्कूल का क्या अर्थ है मेरे भाई, पब्लिक स्कूल वही ना होता है जहाँ पे सभी बच्चे पढ़ सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे सभी बच्चे पढ़ सकते हैं, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा, ठीक है, कि आप इस वर्ग के हो तो पढ़ो, इस वर्ग के हो तो नहीं पढ़ोगे मेरे भाई, कि आप सबके साथ समान शिक्षा प्राप्त कर सकते हो, यही मेरे भाई पब्लिक स्कूल होता है, ठीक है। चलो उसके बाद विकलांगों में शैक्षिक अवसरों की समानता का वर्णन करो, इस प्रश्न को भी आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखो शिक्षा आयोग द्वारा शिक्षक प्रशिक्षण विषय की सिफारिशों का सारांश लिखिए, ठीक है। उसके बाद विद्यालय समाज का लघु रूप है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। अभी मैं जब आपको पेपर फर्स्ट पढ़ाया था तो उसमें बताया था, विद्यालय पढ़ाया था, समाज पढ़ाया था, घर पढ़ाया था, तो बताया था जो एक ठो विद्यालय होता है ना वो समाज का लघु रूप होता है। कहोगे सर जी कैसे होता है? देखो समाज में आप कोई चीज़ कैसे सीखते हो, समय व्यतीत करके, लोगों के साथ बैठकर। तो विद्यालय में भी तो ऐसे सीखते हो आप मेरे भाई, शिक्षक के साथ समय व्यतीत करके, वहाँ जाके, वहाँ बैठ के शिक्षक के साथ, शिक्षक के साथ घुल मिल के तभी तो कुछ सीख, कुछ सीख, चीज़ें सीखते हो। तो वही तो समाज का लघु रूप है, ठीक है। कई मनोवैज्ञानिक यही ना मानते हैं कि जो विद्यालय है ये चार दीवारियों से घिरा हुआ एक समाज है, ठीक है। इस प्रश्न में भैया बहुत बड़ा दम है, इसे भी आप लोग तैयार कर लेना, ठीक है। चलिए देखो मेरे भाई, सिर्फ और सिर्फ पर्पज ये है कि आप लोग अच्छा कर जाओ, ठीक ठाक प्रश्न सॉल्व करके आओ एग्जाम में, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप लोग को समझ रहे होंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो मेन क्वेश्चन पे जाना चाहते हैं वो है 2019 वाला, ताकि मेरे भाई उसे भी आप लोग एक बार देख लो। देखो ये आ रहा 2019 का क्वेश्चन पेपर, इसे भी आप लोग देख लो, ठीक है। सबसे पहले वैदिक शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं बताओ, ठीक है। अनुष्ठान को मेरे भाई महत्व दिया जाता था, स्वयं को जानने के लिए महत्व दिया जाता था, ठीक है। इस प्रकार से एक मेरे भाई एक प्रतिष्ठित व्यक्ति वही माना जाता था जो मेरे भाई अनुष्ठान करने योग्य हो, ठीक है। इस प्रकार से इसकी प्रमुख विशेषताएं हो जाती हैं। पब्जा संस्कार वही होता है, ध्यान से सुन लेना कि पब्जा संस्कार बच्चे कंफ्यूज भी रहते हैं कि जैसे ये बौद्ध धर्म का एक संस्कार है, जैसे बच्चा मेरे भाई कि सबसे पहले भिक्षुक बनने जाता है तो उसका सिर मुंडन करा के मेरे भाई कि जो कि पब्जा संस्कार करवाया जाता है, ठीक है। बिस्मिल्लाह संस्कार का महत्व आप बता ही दिया है कि जैसे भैया हम लोग की पूजा प्रार्थना होती है स्कूल में जाने से पहले, वैसे जो कि भैया इस्लाम धर्म के लोग हैं वो बिस्मिल्लाह करते हैं। सामाजिक न्याय का अर्थ बताइए, जिसमें किसी के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए, वही तो है सामाजिक न्याय। सबको मेरे भाई समान नज़रों से देखा जाए, समानता का अर्थ भी यही हो जाता है कि किसी के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए और मेरे भाई सबको उसकी क्षमता के अनुसार, ठीक है, उसको बढ़ने के लिए मौका दिया जाए। शांति निकेतन कहाँ स्थित था, तो बताओ शांति निकेतन कहाँ स्थित था मेरे भाई, तो कह सकते हैं कोलकाता में स्थित था, ठीक है। किसने स्थापित किया था, तो मेरे भाई रविन्द्रनाथ टैगोर जी, ठीक है। मुख्यतः तो उनके पिताजी किए थे, लेकिन मेनली माना जाता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी। मध्यकाल में स्त्री शिक्षा के बारे में लिखना। सत्य का अर्थ बताइए, सत्य का अर्थ बताइए। देखो भैया ये तो थोड़ा सा अध्यात्म से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये मुझे उम्मीद है सभी बच्चे लिख देंगे सत्य का अर्थ क्या होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखो ब्रिटिश शिक्षा और पाश्चात्य शिक्षा में विवाद जो चार्टर चार्टर मेरे भाई 1813 आया था, इसके बारे में लिखना है, ठीक है। अभी देखो थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन बच्चे होंगे क्योंकि ये अभी ये थोड़ा सा क्रिटिकल प्रश्न बन जाता है, पर आप अगर मेरी क्लास पढ़े होंगे तो मेरे भाई मुझे उम्मीद है इसे सॉल्व कर लोगे, ठीक है। चलो देखो सामान्य स्कूल व्यवस्था से क्या लाभ है, कॉमन स्कूल सिस्टम। देखो कॉमन स्कूल सिस्टम इसमें है मेरे भाई जो सभी बच्चे जहां पढ़ सकें। ये जो क्वेश्चन है ना रिपीट होते रहते हैं, तो मेरे भाई किसी एक प्रीवियस ईयर को सॉल्व करोगे आपके बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखो जो सेकंड जो होता है मेरे भाई कि 200 वर्ड्स में लिखना रहता है, वैदिक कालीन शिक्षा का मूल्यांकन कीजिए, ठीक है। बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य का वर्णन करो, ठीक है।
जो जो बौद्धकालीन शिक्षा है मेरे भाई वही तो बताए थे, अष्टगुणी मार्ग, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक्य, उसके बाद सम्यक जीविका, सम्यक व्यायाम, स्मृति, समाधि, ये सब तो भैया इसकी विशेषता ही तो है, इसको आप लोग लिख देना, ठीक है। चलो गांधी जी के शिक्षा दर्शन की व्याख्या कीजिए। गांधी जी मेरे भाई शिक्षा को लेके क्या सोचते थे उसको यहाँ पे व्याख्या करना है, जो मैं मेरे भैया गांधी जी को पढ़ाया तो ये बात बताया भी था, ठीक है। चलो उसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन है, शिक्षा के व्यक्तिगत व सामाजिक उद्देश्यों से आप क्या समझते हैं, दो, क्या दोनों में संतुलन स्थापित हो सकता है? तो मेरे भाई हंड्रेड परसेंट हो सकता है। कहते हैं ना, देखो गाँव में कहते हैं पहले भैया हमारा भला हो तब जो कि समाज का भला हो, लेकिन इसीलिए जो कि सच्चाई भी है, यदि आप मेरे भाई सक्षम नहीं रहोगे तो दूसरों की हेल्प कैसे करोगे, ठीक है। इसीलिए पढ़ो लिखो, पहले स्वयं सक्षम बनो, उसके साथ ही दूसरों का हेल्प करना प्रारंभ करो, ठीक है। देखो शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य यानी स्वयं का विकास हो सके और शिक्षा का वो विकास जो मेरे भाई समाज की हितों के लिए हो, तो दोनों में संतुलन स्थापित तो भैया मुमकिन है ये, ठीक है। देखो इसको सॉल्व कर सकते हो, या फिर दूसरा है शिक्षा के मूल अधिकार अधिनियम, उसके प्रावधानों का वर्णन करो, ठीक है। जो अनुच्छेद पंद्रह सोलह जो है मेरे भाई बारह से पैंतीस तक है ना, तो उनको आप लोग यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके लिख सकते हो, ठीक है। चलिए उसके बाद इन प्रश्नों को आप लोग अच्छे से देख सकते हो, प्रश्न हमेशा रिपीट ही होते रहते हैं, ठीक है। भारतीय शिक्षा आयोग की सिफारिशों की देखो जो यहाँ पे मेरे भाई ये है इंपॉर्टेंट, ये भी है भारतीय शिक्षा आयोग की सिफारिशों का भारतीय शिक्षा के विकास पर क्या प्रभाव पड़ा, तो मेरे भाई बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। जो शिक्षा आयोग था, आपको पता है कि यह कोठारी आयोग की बात कर रहे हैं, ठीक है, जो उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ में आया था, कोठारी जी दौलत राम कोठारी जी दिए थे, तो मेरे भाई बहुत प्रभाव पड़ा। जो नई शिक्षा नीति आई थी सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ वाली, उसमें भी इनका प्रभाव दिखा, उन्नीस सौ छियासी में भी इनका प्रभाव दिखा, ठीक है। इस प्रकार से इसे भी आप लोग तैयार कर लेना। जो भैया कोठारी कमीशन पढ़ाया हूँ जाके पढ़ लेना, बिल्कुल सेलेक्टेड पढ़ाया हूँ, ठीक है। चलिए उसके बाद जो सी सेक्शन है, देखो ये भी बौद्धकालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करो और यह शिक्षा पद्धति आधुनिक संदर्भ में मेरे किस प्रकार से लाभदायक है। मुझे लगता है जो बौद्ध बौद्धकालीन शिक्षा का जो सबसे प्रमुख विशेषता है ना, वो मेरे भाई ये तर्क करने पर विश्वास करते हैं, ठीक है। ये अंधविश्वास पर विश्वास नहीं करते, जो आज के समय में मेरे भाई सौ परसेंट फुलफिल होता है कि हम कोई भी चीज़ तर्क द्वारा सीखें तो अच्छा है, ठीक है। उसके बाद अरविंद घोष के शिक्षा दर्शन की व्याख्या कीजिए। अरविंद घोष जी को मैंने बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया, तो आप वहाँ से जाके इसे भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब देखो नई शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी को स्पष्ट करो, दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है भाई, ठीक है। तो भैया इसको आप लोग मैंने पढ़ाया है अभी कल परसों में उन्नीस सौ छियासी जो कि शिक्षा नीति, जाके पढ़ लेना, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उसके उद्देश्य पढ़ लेना, उसके सुझाव को पढ़ लेना, इतना सफिशियंट है। हंटर आयोग की सिफारिशों को आप लोग एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन आप लोग देख लिए होंगे, अपना हंड्रेड परसेंट दिया ताकि आप मेरे भाई समझ जाओ, ठीक है। चलो अब अच्छा देखो दो हज़ार इक्कीस में जो है ना, दो हज़ार इक्कीस में पेपर सेकंड का एग्जाम नहीं हुआ था, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस में पेपर सेकंड का एग्जाम नहीं हुआ था, तो दो हज़ार उन्नीस का जो हम लोग डिस्कस किए हैं, अब की बार ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे भाई की जो एग्जाम ना हो, अब की बार चारों पेपर की एग्जाम होने की संभावना है, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन समझे होंगे, ठीक है। चलो अब मन में अगर कोई डाउट कोई कंफ्यूजन रहता है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हो, या फिर इंस्टा आईडी पे जुड़ के मेरे भाई कुछ भी डिस्कस कर सकते हो। यदि इंस्टाग्राम नहीं चलाते हो तो भैया हाथ जोड़ रहा हूँ, चलाना भी मत, ठीक है, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, तब भी मैं आपको रिप्लाई और जवाब तो देने का प्रयास करूंगा ही, जैसे आपका कमेंट देखता हूँ, ठीक है। चलो मैं इसका PDF आपको पता है The Perfect Study पे जाके ले सकते हो। और हाँ मेरे भाई, थोड़ा बहुत अगर हो सके तो शेयर वेयर कर दो यार, ठीक है। ये कहने की तो बात होनी नहीं चाहिए, आपके साथ इतना दिल से लगा हुआ हूँ तो थोड़ा शेयर वेयर कर दो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सभी बच्चे शेयर भी करोगे, ठीक है। चलो The Perfect Study आप लोग कहने पे इसका नाम भी मैंने रखा था, इसके पहले कुछ नाम और था, ठीक है। तो The Perfect Study जो है मेरे भाई आपके साथ लगा हुआ है, उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन समझे होंगे, ठीक है। अच्छा, स्वावलंबन का अर्थ आप लोग समझ चुके हैं ना क्या होता है, कि मेरे भाई स्वयं पर निर्भर होना, ठीक है। चलो जो उम्मीद करता हूँ आप लोग सब चीज़ समझे होंगे, ठीक है। अपना ख्याल रखिए और हाँ मुस्कुराते रहिए, ठीक है। चलिए।